जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेन का 1.1 का क्वेश्चन नंबर फाइव। यूक्लिड के भागाकार के प्रमेय का उपयोग करके बताओ कि कोई धन पूर्णांक घन, यहाँ पर ध्यान दीजिए घन, मैंने घन पे अंडरलाइन किया है, that means हमें जो सम है वो घन की फॉर्म में सॉल्व करना है। Nine m, nine m plus one, nine m plus eight के स्वरूप में हो। ओके, तो चलिए सम को सॉल्व करना शुरू करते हैं। यहाँ पर हम मानेंगे ए बराबर पूर्णांक, ठीक है, और बी बराबर थ्री। अब ये थ्री कहाँ से आया, देखिए यहाँ पर नौ है, यहाँ पर नौ है, यहाँ पर नौ है। यदि हम नाइन लेंगे तो हमारा सम बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पर लेंगे तीन, क्योंकि तीन की टेबल में नौ आता है, ठीक है, तीन की टेबल में नौ आता है ना, और इसलिए तीन जो है वो नौ का अवयव हो गया, इसलिए हमने यहाँ पर लिया तीन, ठीक है। अब पहले हम लेंगे थ्री क्यू, फिर हम लेंगे थ्री क्यू प्लस वन और फिर हम लेंगे थ्री क्यू प्लस टू। इनके घन को सॉल्व करते हुए हमें ये तीनों वैल्यूज़ को लाना है, घन की फॉर्म में इसको हमें सॉल्व करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्या है हमारा थ्री क्यू, तो हम यहाँ पर ले लेंगे ए बराबर थ्री क्यू। अब दोनों तरफ हम करेंगे घन, घन का मतलब घात तीन, थ्री क्यू का घन, तो तीन का घन कितना होता है, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तो ये हो गया हमारा सत्ताईस क्यू का घन, ठीक है। अब हमें जो ये हमारा आंसर आया है इसको हमें नाइन एम की फॉर्म में लाना है, यही हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम इसमें से क्या कॉमन लेंगे, हम इसमें से कॉमन लेंगे नाइन। देखो यहाँ पे नाइन है ना, यहाँ पे हम इजीली नाइन को कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे नाइन कॉमन, अंदर कितना बचा थ्री क्यू का घन। ओके, अब जो ये हमारा अंदर है ब्रैकेट में इसको हम मान लेंगे एम। ओके, तो हमारा पहला टर्म यहाँ पर सॉल्व हो गया। देखिए जो यहाँ है वही यहाँ है और हमें इस टर्म को सॉल्व करते हुए हमें ये लाना है। ओके, अगला हम सॉल्व करते हैं क्या है, थ्री क्यू प्लस वन। तो ए बराबर three Q plus one. Okay, दोनों तरफ घन करेंगे, थ्री क्यू प्लस वन घन करना है। ओके, अब यहाँ पर एक फॉर्मूला बन रहा है क्या, ए प्लस बी का घन। अब फॉर्मूला क्या होता है, पहले हमें वो लिखना है। फॉर्मूला है हमारा, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, ए का घन plus three A square B plus three A B square plus B का घन। ओके, अब हम इस फॉर्मूले को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। देखिए कैसे करेंगे, ए हमारा थ्री क्यू है, ए है हमारा थ्री क्यू, बी है हमारा वन, ठीक है। अब हम यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करते हैं। थ्री क्यू का घन प्लस थ्री थ्री क्यू का स्क्वायर, बी है हमारा one plus three three Q, ठीक है, और ये हो गया हमारा वन का वर्ग because B का स्क्वायर है, प्लस बी का घन क्योंकि वन का है यहाँ पर घन। ओके, अब इसे हम यहाँ सॉल्व करेंगे। तीन का घन सत्ताईस क्यू का घन प्लस इस पूरी टर्म को हमें एक साथ सॉल्व करना है, मीन्स गुणा करना है, ठीक है। तो तीन का घन, तीन का वर्ग कितना होता है, यहाँ तीन का वर्ग है ना, तो तीन का वर्ग नौ और नौ तिया सत्ताईस, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया हमारा सत्ताईस क्यू का वर्ग प्लस, अब ये हमारी एक टर्म है, वन का वर्ग वन ही होता है, तो तीन तिया हो गया कितना, तीन तिया नौ Q plus one, because one का घन तो वन ही होता है। अब इस पूरी टर्म में से, इस पूरी टर्म में से हम क्या कॉमन लेंगे, नाइन, because यहाँ पर नाइन है, हमें नाइन ही कॉमन लेना है। ओके, तो हम यहाँ पर नाइन को कॉमन ले लेंगे। यहाँ से नाइन कॉमन लिया तो अंदर बचा थ्री क्यू का घन प्लस थ्री क्यू का वर्ग plus Q plus one. Okay, अब जो हमारी ये पूरी टर्म है इसको हम मान लेंगे एम, ठीक है। तो हमारा आंसर आ जाएगा nine M plus one. Okay, देखिए यहाँ पर ये भी टर्म आ चुकी है हमारी, है ना। इस टर्म के घन को सॉल्व करके हमें इस फॉर्म में लाना है। ओके, अब हम यहाँ पे तीसरा जो हमारा सॉल्यूशन है उसको भी सॉल्व कर लेते हैं। तीसरा क्या है हमारा, थ्री क्यू, ये देखिए तीसरा है हमारा थ्री क्यू प्लस टू को हमें घन की फॉर्म में सॉल्व करके ये लेके आना है, नाइन एम प्लस एट, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू, दोनों तरफ घन करेंगे, ए का घन प्लस टू का घन, सेम फार्मूला, सॉरी यहाँ पर ये मुझसे घन लगाना था। ओके, अगेन जो हमने पहले जो हमने फार्मूला किया था ये वाला फार्मूला, ये देखिए अभी हमने जो फार्मूला किया सेम फार्मूला हमें यहाँ पर अप्लाई कर देना है। मैं डायरेक्ट कर देती हूँ। ओके, थ्री क्यू का घन प्लस थ्री थ्री क्यू का वर्ग और यहाँ पर आ जाएगा बी यानी कि टू प्लस थ्री थ्री क्यू, देखिए जगह कम है तो मैं यहाँ कर देती हूँ, टू का वर्ग प्लस दो का घन। ओके, जगह की कमी की वजह से मैंने यहाँ पे कर दिया। पहले हम इसे समझ लेते हैं। तीन का घन कितना होता है? सत्ताईस, ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखते जाएंगे सत्ताईस क्यू का घन। अब जो ये हमारी टर्म है ये एक टर्म है, इसको हमें एक ही बार में सॉल्व करना है। तीन का वर्ग नौ, ओके, तो नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस दूनी चौवन, तो यहाँ पे कितना आ गया? चौवन क्यू का वर्ग प्लस, यहाँ पर देखिए ये एक टर्म है, ये मैंने नीचे नीचे लिख दिया क्योंकि जगह कम थी। दो का वर्ग चार, चार तिया बारह, बारह कम बारह, बारह चौबीस, बारह तिया छत्तीस, तो आ गया छत्तीस क्यू प्लस जो दो का घन है तो दो का घन कितना होता है हमारा? आठ, कितना होता है? आठ, ठीक है। अब यहाँ पर आगे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे इसको अभी देखो, इस पूरी टर्म में से हम कॉमन लेंगे नाइन, इस पूरी टर्म में से क्या लेंगे कॉमन? नाइन, तो चलिए ले लेते हैं नाइन, अंदर क्या बचा? थ्री क्यू का घन plus six Q square plus four Q, okay, और यहाँ पर आ गया हमारा प्लस एट। अब इस पूरी टर्म को हम मान लेंगे एम, क्या मानेंगे? M, nine M plus eight, okay. इस टर्म को सॉल्व किया तो हमें क्या मिला? नाइन एम, जो हमें चाहिए था। सेकंड टर्म को सॉल्व किया तो हमें मिला नाइन एम प्लस वन, जो हमें चाहिए था। थर्ड टर्म को सॉल्व किया तो हमें मिला नाइन एम प्लस एट। तो सम सॉल्व हो चुका है। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।